नमस्कार, मैं निशी भाटिया और इस वक्त आप देख रहे हैं News World India. आज हम मौजूद हैं उत्तराखंड की राजधानी में, जहां हम बाहर खड़े हैं उत्तराखंड क्रांति दल। जी हाँ, उत्तराखंड क्रांति दल जो लगातार इलेक्शंस में सबसे पहले आगे रहता है, लेकिन कहीं ना कहीं सत्ता की मलाई चखना इनके नसीब में नहीं दिखता। हर बार जो है ये सत्ता का लोभ भूल जाते हैं, तो कहीं ना कहीं ये बात बेहद आश्चर्यचकित है और ये भी जानना बेहद ज़रूरी होगा कि इस वक्त ऐसा क्या माहौल बना हुआ है। और लोगों से अंदर जाके हम बातचीत करेंगे, आपको दिखाएंगे कि इस वक्त उत्तराखंड क्रांति दल फिर से 2022 विधानसभा चुनाव के लिए किस तरीके से लड़ाई लड़ रहा है और क्या मेन ऐसी वजह है जो सत्ता के लोभ से ये दूर हटते हैं और जब इलेक्शंस आते हैं तो सत्ता की मलाई नहीं चख पाते पूरी जोरों शोरों की तैयारी के साथ। तो मैं आपसे जानना चाहूँगी सबसे पहले कि उत्तराखंड क्रांति दल की लड़ाई किस तरीके से चल रही है,
देखिए, उत्तराखंड की लड़ाई शुरू से आज तक उत्तराखंड क्रांति दल सिर्फ यहाँ के मूल निवासियों की बात, यहाँ की संस्कृति की बात करता है और वही सी उसी विचारधारा के साथ हम आगे बढ़ रहे हैं। और आज भी अगर हम 2022 के इलेक्शन में जा रहे हैं तो यही कह रहे हैं कि यहाँ के जब तक यहाँ के मूल निवासी, नारसन का जो हमारा मूल निवासी है और धारूचूला में कोने में को सबसे सुदूर गांव, सुदूर क्षेत्र में रहने वाला जो हमारा मूल निवासी है, जब तक उसकी उसके जो भावनाएं हैं, उसके जो एक जीवन यापन के एक, एक सरल जीवन यापन की जो सुविधाएं हैं वो वो हम लोग उस तक नहीं पहुंचा पाएंगे, तब तक हमारा जो ये सफल नहीं हो पाएगा।
तो आप ये कैसे पहुंचा पाएंगे वो चीज़?
देखिए, बिल्कुल सही कहा, लोकतंत्र में सबसे आसान तरीका है कि आपको सत्ता में आना पड़ेगा और सत्ता का ही वो रास्ता है जो उनकी सारी सुविधाओं को हम लोग पहुंचा सकते हैं। और हमारी लगातार कोशिश है, लगातार दो हज़ार के, दो हज़ार के इलेक्शन में और 2001 के इलेक्शन में और आज जब हम पांचवा इलेक्शन 2022 का लड़ रहे हैं, हम लगातार कोशिश कर रहे हैं कि जनता को हम अपनी बातें समझा सकें और जनता को, जनता के जो मूल लोग हैं यहाँ के, जो जिनके कारण ये प्रदेश बना, जिस इसका निर्माण हुआ, जो जो अवधारणा थी एक यहाँ के आदमी की पहाड़ी मूल के या जो यहाँ के रहे थे, उनके मूल विचारधारा को लेकर हम आगे बढ़ रहे हैं और इसी के साथ हम 2022 के इलेक्शन में जा रहे हैं।
पर कहीं ना कहीं जैसे कि आपने बताया कि हम पांचवा इलेक्शन लड़ने जा रहे हैं, लगातार आप बहुत जोरों शोरों से तैयारी करता है उत्तराखंड क्रांति दल, पर कहीं ना कहीं जब सत्ता की मलाई चखने की बात आती है तो कहीं ना कहीं आपका दल जो है वो पीछे हट जाता है। इसके पीछे की मेन वजह क्या हो?
देखिए, निस्संदेह रूप से हमें इस आपकी बात को अगर मैं समझूँ तो हम, हमें हम शायद अपनी बात को जनता को समझाने में असमर्थ रहे हैं और शायद यही कारण है कि जनता ने अपना वोट रूपी आशीर्वाद अब तक हम पे नहीं दिया है। लेकिन हम लगातार, हमारी सोच सही है, हमारे विचार सही है, इस इस प्रदेश के प्रति हमारे जो समर्पण भाव है उसको बताने की किसी की ज़रूरत नहीं है। हम लगातार कोशिश कर रहे हैं आ, कि जनता का आ, वोट रूपी आशीर्वाद हमारे दल को प्राप्त हो और हम सत्ता में काबिज हों, जिसकी बात आप कर रहे हैं, आ, और हम हमें जनता अपनी सेवा करने का एक मौका दे। इसी इसी विचार के साथ हम 2022 के इलेक्शन में जा रहे हैं।
तो जैसा कि आपने बोला कि हम इतनी सारी आपने विचारधाराएं मुझे बताई और उसके साथ अब इस बार आप चुनाव में लड़ने वाले हैं, तो इसके अलावा अगर बात की जाए, क्योंकि आचार संहिता लागू हो चुकी है, वर्चुअल माध्यम से लड़ाइयाँ चल रही हैं, तो इस बीच आपकी क्या प्रतिक्रिया है कि किस तरीके से उत्तराखंड क्रांति दल इस प्रेजेंट टाइम में काम कर रहा है, क्योंकि चुनाव बिल्कुल लगभग करीब है, बिल्कुल लाइन पर है, चौदह फरवरी को चुनाव है, तो इतने टाइम में आप क्या ऐसा काम करेंगे जो बिल्कुल आप पे विश्वास बनाए?
देखिए, ये हमारा पहाड़ी राज्य दो भौगोलिक स्थिति में बदलाव है, मैदानी इलाका और पहाड़ी इलाका। और निस्संदेह ये ये बिल्कुल निश्चित है कि जब चुनाव का चुनाव के यहाँ पर घोषणा हुई, अधिसूचना लगी, तो उसके साथ कोरोना काल का, कोरोना के भी जो गाइडलाइंस हैं उनको फॉलो किया गया, जिसके तहत अब रैलियों में बैन है, बहुत प्रतिबंध लगे हुए हैं और इन प्रतिबंधों के कारण हमें निश्चित रूप से कुछ समस्या आ रही है पब्लिक तक, गांव तक पहुंचाने में। लेकिन निस्संदेह हम दूसरी राजनीतिक पार्टियों में पार्टियों की अपेक्षा हमारा मजबूत है, क्योंकि हम लोग का जो मेन मूल जो हम बात करते हैं पहाड़ों में, पहाड़ का जो आदमी है उसे उत्तराखंड के बारे में जब ये प्रदेश नहीं बना था तब से पता है उत्तराखंड क्रांति दल के बारे में, और आज भी वो जानता है कि उत्तराखंड क्रांति दल क्या है। तो हमें इतनी समस्या नहीं आएगी। हाँ, ये ज़रूर है कि जो हमें डिजिटली रूप से हमें उन तक पहुंचना है उस वो अभी तक, क्योंकि संसाधन हमारे पास इतने नहीं है जितने राष्ट्रीय दलों के पास हैं, जो अपने जिसका वो उपयोग करके इस माहौल में वो अपने आप को पहुँचाना चाहेंगे और पहुँचा दे पहुँचा रहे होंगे। वहाँ पर निश्चित रूप से हमारा
तो कहीं ना कहीं आईटी सेल की इसमें बहुत ज़रूरत है, क्योंकि अगर वर्चुअल माध्यम से लड़ाई हो रही तो आईटी सेल सभी पार्टियों ने अपना तैयार किया हुआ है। कोरोना काल में ही बीजेपी ने एक खबर आई थी कि उन्होंने तैयार कर लिया था, तो आपका आईटी सेल इस तरीके किस तरीके से काम कर रहा है?
देखिए, जब हमें इस चीज़ का एहसास हो गया था कि 2022 का इलेक्शन कोरोना काल के प्रतिबंधों के बीच में होगा, तो हमने भी ये अपने आईटी सेल को मजबूत किया और जितने भी जो डाटा इकट्ठा होता है हमने आईटी एक्सपर्ट्स हायर करे और आईटी एक्सपर्ट्स को उस का, काम पे लगाया गया। और आप देख रहे होंगे पिछले दो तीन महीने से कि जितना फेसबुक और दूसरे माध्यम हैं उसके आ, संचार के, उन सारे माध्यमों में उत्तराखंड क्रांति दल प्रबल रूप से अपनी स्थिति उपस्थित कर रहा है और यही हमारी लगातार कोशिश है।
जी जी, तो मैं भी आपसे भी आऊँगी, पर मैं आपसे जानना चाहूँगी कि उत्तराखंड क्रांति दल इस वक्त किस तरीके से अपनी लड़ाई लड़ रहा है?
देखिए, उत्तराखंड क्रांति दल क्योंकि यहाँ का क्षेत्रीय दल भी है, इसे हमको यहाँ पर इंट्रोड्यूस नहीं करना है। उत्तराखंड राज्य अगर है तो वो उत्तराखंड क्रांति दल की ही बदौलत है और उत्तराखंड क्रांति दल इस समय अपने फुल फॉर्म में काम कर रहा है और सारी की सारी सत्तर सीटों पर हम जो है इस समय विधानसभा चुनाव में प्रत्याशी यहाँ पर लड़ा रहे हैं। और निस्संदेह अगर आप सोशल मीडिया पर देखें, अन्य मीडिया के साधनों पर आप नज़र डालें तो उत्तराखंड क्रांति दल भी अन्य दलों की तुलना में बराबर इस समय धरातल पर दिखाई दे रहा है और निश्चित ही हम जो है 2022 में अच्छे परिणाम लेकर आएंगे।
तो कहीं ना कहीं आप बात करें अच्छे परिणाम की, और अंदर हमने बात की थी एक आंदोलनकारी से, उन्होंने कहीं ना कहीं ये कहा कि 2022 विधानसभा चुनाव उत्तराखंड क्रांति दल के लिए एक ऐतिहासिक दिन होने वाला है, तो इस पर आप क्या कहें?
देखिए, निसंदेह ही 2022 का जो ये चुनाव है ये उत्तराखंड क्रांति दल के लिए ही नहीं अपितु उत्तराखंड की संपूर्ण जनता के लिए ये ऐतिहासिक होने वाला है, क्योंकि पिछले 20 सालों में यदि नज़र डाली जाए, दो राष्ट्रीय बड़े दल यहाँ पर सत्ता में बारी बारी रहे हैं, तो अब जनता का जो उन दोनों ही दलों से मोह भंग हो चुका है और अब जनता जाग गई है कि एक उत्तराखंड जो राज्य है और एक राज्य को, राज्य विशेष के विकास के लिए यदि वहाँ पर कोई क्षेत्रीय दल है तो क्षेत्रीय दल को ही होना चाहिए। और निसंदेह उत्तराखंड क्रांति दल की जो विचारधारा है वो हमारे जो उत्तराखंड राज्य के चहुमुखी विकास के लिए, क्योंकि उत्तराखंड राज्य का जो गठन किया गया था वो किया ही इसीलिए गया था कि उत्तराखंड जो ये हमारा पर्वतीय क्षेत्र है, यहाँ का जो भौगोलिक, राजनैतिक, सांस्कृतिक, सामाजिक विकास के लिए जो है उत्तराखंड को एक अलग राज्य के तौर पर देखा जाना चाहिए। और इसी के चलते उत्तराखंड क्रांति दल ने जो आंदोलन किया, इसमें बयालीस हमारी शहादतें गई है और मातृशक्ति का भी इसमें अहम योगदान है। और इसी के चलते
आपको क्या लगता है जो शहादतें गई हैं उत्तराखंड को एक अलग राज्य बनाने के लिए, तो उस उसकी शहादत को क्या पूरी तरह से संतुष्टि मिल चुकी है?
हाँ हाँ हम्म हम्म।
उस शहादत का बिल्कुल अच्छे से हो चुका है इसका परिणाम?
नहीं नहीं, यही मैं कहना चाह रही हूँ कि पिछले 20 साल में आज ये राष्ट्रीय दल कहते हैं, कभी एक राष्ट्रीय दल कहता है कि हमने आंदोलन किया, कभी दूसरा राष्ट्रीय दल कहता है हमने आंदोलन किया, लेकिन जो हमारे ये शहीद हुए हैं उत्तराखंड आंदोलन में, उनको, उनकी आत्मा को आज तक शांति नहीं मिल पाई है, क्योंकि जिस आंदोलन में उनकी जानें गई वो शहीद हुए हैं और जो उन्होंने एक सपना उत्तराखंड के लिए देखा था वो आज दिन तक पूरा नहीं हो पाया है। और इसी के चलते, क्योंकि हम एक, हम युवा हैं, युवा अगर उत्तराखंड क्रांति दल की ओर आकर्षित हो रहे हैं तो ये ये एक वजह यही है कि जिस सपने के चलते उत्तराखंड राज्य का गठन किया गया था वो आज भी अधूरा है। और हम संकल्पबद्ध हैं कि जिस राज्य को हमने बनाया उस राज्य को संवारने का काम अब हम ही करेंगे।
जी, तो सपने की बात आपने कही, तो मैं आपसे भी एक कमेंट लेना चाहूँगी कि उत्तराखंड को मैंने 21 साल हो चुके हैं, लगातार बीजेपी कांग्रेस की अदला बदली होती रही है इन 21 सालों में, लेकिन पहाड़ की बात अगर हम की करें तो पहाड़ की समस्याओं पर ना तो बीजेपी ने ध्यान दिया है और ना ही कांग्रेस ने, क्योंकि हालात जनता से कभी छुपे नहीं हैं। तो इस पर आप क्या कहेंगे, क्योंकि कहीं ना कहीं सारे राजनीतिक दल वादे ही करते हैं, तो इस पर आप क्या कहेंगे, आपका दल क्या कहेगा?
इस चीज़ में मैं सिर्फ यही कहूँगी, सब कुछ जनता के हाथ में है। जनता अगर सपोर्ट क्षेत्रीय दल को करती तो शायद आज हालात ऐसे ना होते। क्षेत्रीय दल है, मैम है, अच्छी खासी पढ़ी लिखी हैं, धर्मपुर में जो करेंगी वो अपने हिसाब से करेंगी, अच्छा ही करके देंगी। भाई ये है कि क्षेत्रीय पार्टी ने जितना वो दल को नुकसान करा है, दल ने, क्षेत्रीय दल ने जो हमारे यूकेडी को नुकसान किया है ना, मतलब मैं कह नहीं सकती उस चीज़ के बारे में ना कि उन्होंने पूरी उत्तराखंड का बैंड बजा के रखा हुआ है इस टाइम।
आपने बोला बैंड बजा के रखा है, तो क्या आपको लगता है कि बैंड बजाने वाली वजह कौन है, कौन सी सरकार बैंड बजा रही है और कहाँ कहाँ बैंड बजाए?
देखो देखो जो दिल्ली से सरकार चल रही है वो कोई अच्छा काम नहीं हो रहा इस टाइम। हर चीज़ रोज़गार नहीं है, धरातल पे कोई काम नहीं है, मतलब ना रोज़गार है, ना शिक्षा है, ना कुछ है। इस टाइम युवा को शिक्षा की भी ज़रूरत है, हमें रोज़गार की ज़रूरत है, और ख़ास तौर से यहाँ जो पलायन हो रहा है वो सबसे बड़ी दिक्कत हो रही है। पलायन को रोकने के लिए यहाँ पर रोज़गार देना पड़ेगा, शिक्षा अच्छी करनी पड़ेगी, तब जाके यहाँ के बच्चे यहाँ पर रुकेंगे, नहीं तो माँ बाप वही दो जने घर के अंदर बाकी सब बाहर, वो चीज़ इस टाइम नहीं हो सकती।
बिल्कुल आपकी मैं बात से सहमत हूँ, लेकिन कहीं ना कहीं अगर पहाड़ की बात की जाए, आप लोग महिलाएं हैं, पर एक नाम जो पहाड़ की समस्याओं में सबसे ऊपर आता है तो वह है प्रसव पीड़ा। तो इस पर आप क्या कहेंगे कि प्रसव पीड़ा इस वक्त किस स्थिति में उत्तराखंड प्रदेश की जो है एक समस्या बन चुका है, चुनावी मुद्दा बन चुका है, क्या कहेंगे आप?
देखो हर चीज़ चुनावी मुद्दे को लेकर नहीं चलना चाहिए, हर एक चीज़ में मतलब दल है अपनी तरफ से कोशिश पूरा करेगा हमारा दल, हम दूसरे दलों की ना हम बुराई कर रहे हैं अब ना कुछ, हमें अपने से मतलब है इस टाइम, हम अपने से अच्छा क्या दे सकते हैं किसी को, तो इस टाइम हम अपनी तरफ से पूरी कोशिश करेंगे।
और यही सवाल मैं आपसे भी करूंगी कि क्या लगता है आपको कि प्रसव पीड़ा इस वक्त किस स्थिति में उत्तराखंड में बना हुआ है?
देखिए, इस पे मैं ये कहना चाहूँगी कि अभी मैंने बार-बार मैं किस बात पे जोर दे रही हूँ कि पिछले 20 सालों में दोनों राष्ट्रीय दलों ने जो है अपना जो उनका दायित्व था वो उन्होंने पूर्ण नहीं किया है। स्वास्थ्य की दृष्टि से अगर पहाड़ में आप कह रहे हैं कि पहाड़ खाली होते जा रहे हैं, उसकी सबसे बड़ी वजह स्वास्थ्य ही है, क्योंकि स्वास्थ्य पर जो है इन दोनों दलों ने कोई काम ही नहीं किया। आज जबकि हम 21वीं सदी में जी रहे हैं, तब भी अगर वहाँ पर किसी महिला को प्रसव पीड़ा होती है तो वो रास्ते में दम तोड़ देती है, नवजात दम तोड़ देता है। तो ये दुर्भाग्य कहे हमारे राज्य का कि उन्होंने जिन दो बड़े दलों को यहाँ सत्ता में बिठाया है, वो उनकी जो मूलभूत सुविधा है उस पर भी काम नहीं कर पाए हैं आज 21 सालों में। और यही हमारा दर्द भी है कि हमारे लोग, हमारी महिलाएं जो कि रास्ते में दम तोड़ देती हैं, उन नवजात दम तोड़ देता है।
आइए प्रदेश महामंत्री से भी बातचीत कर लेते हैं कि इस वक्त उत्तराखंड क्रांति दल की लड़ाई किस तरीके से लड़ी जा रही है। बातचीत करते हैं, बातचीत का सिलसिला बढ़ाते हैं और देखते हैं कि इस वक्त किस माध्यम से अब लड़ाई की जा रही है। तो चलिए चलिए, आज हम मौजूद हैं उत्तराखंड क्रांति दल के ऑफिस में, जहां हमारे साथ आज मौजूद हैं जो प्रदेश जी जयप्रकाश जी, और इनसे आज हम तमाम बातें करेंगे, चुनाव से जुड़ी वार्ता करेंगे और जानने की कोशिश करेंगे कि इस बार आप क्या नया कर रहे हैं।
देखिए निशी जी, नया कुछ होने वाला नहीं है। केवल ये है कि उत्तराखंड क्रांति दल जो हम मुद्दे हमारे पुराने मुद्दे हैं, हमारे गैरसैंण राजधानी है, रोजगार के सवाल हैं, हमारे संसाधनों पर हमारा अधिकार है, जल जंगल ज़मीन के जो अधिकार बाहरी लोगों पर जा रहे हैं, वो सब पुराने मुद्दे हैं और इन्हीं को लेकर उत्तराखंड क्रांति दल चुनाव में है।
तो पर कहीं ना कहीं जो यहाँ पर पहले इस लड़ाई में शामिल थे वो कहीं ना कहीं अब सियासी लड़ाई से दूर दिख रहे हैं, ऐसा क्यों?
देखिए, ये हमारा दुर्भाग्य है और ये पूरे प्रदेश का दुर्भाग्य है कि जिन हालातों के लिए हम राज्य की लड़ाई लड़ रहे थे उन्हीं हालातों पे आज हम खड़े हैं और वो वो दुर्दशा प्रदेश की वही दुर्दशा है।
किन हालातों की बात है?
देखिए, इन हालातों की बात है कि हम पलायन को रोक नहीं पाए, हम रोजगार के संसाधन पहाड़ों में उपलब्ध नहीं करा पाए, हमारी जो नदियाँ थी उनका सदुपयोग हम नहीं कर पाए, हमारे पास जो जंगल थे उनका सदुपयोग हम नहीं कर पाए, हमारे पास जड़ी बूटियों के संसाधन थे हम उन पर काम नहीं कर पाए, हमारे पास खनन नीति अपनी नहीं बना पाए। जो दुर्दशा है उस पर हमने ज़रूर काम किया है, चाहे उसमें शराब, पहाड़ में शराब फैलाने का काम हो, यहाँ पर ड्रग्स को फैलाने का काम हो, यहाँ पर शराब माफियाओं को पनपाने का काम हो, भू माफियाओं को पनपाने का काम हो, ये राज, जो राष्ट्रीय दलों ने जो कुछ रख चला है और उसके कारण से हमारा जो दुर्दशा है प्रदेश की वो आप सबके सामने है। उन हालातों में हम चुनाव मैदान में तो हैं, लेकिन चुनावी आज ये देखिए कि हालात इतने बदतर हैं कि चुनाव भी हताशा भरा है कि लोग कहते हैं कि किसको वोट दें किसको ना दें। आज कोई कांग्रेस में जा रहा है, कोई भाजपा में जा रहा है, कोई इधर जा रहा है, वो जा रहा है। अपनी व्यक्तिगत राजनीति के लिए लोग स्वार्थों की राजनीति पर आ गए हैं। प्रदेश की चिंता किसी भी राजनेता को नहीं है, ये बड़ा दुर्भाग्यपूर्ण विषय है।
तो अब जो जिस तरीके से चौदह फरवरी को चुनाव का आयोजन होने वाला है, तो आप किस तैयारी के साथ अभी इस वक्त हैं?
देखिए, उत्तराखंड क्रांति दल पूरी मजबूती के साथ में अपने विचारों के साथ में अडिग है और उसके लिए हम संघर्षरत सड़कों पर रहते हैं और अगर यदि जनता ने हमें स्वीकार किया तो हम इस लड़ाई को विधानसभा के अंदर लड़ने के लिए तैयार हैं। लेकिन जनता को चाहिए कि अधिक से अधिक लोगों को हमारे विधानसभा भेजें। वो ये ना देखें कि ये इस पे धन बल की से ये मजबूत नहीं है। वो जो भी प्रत्याशी हमारे होते हैं वो विचारों से बड़े मजबूत होते हैं और वो लोग विधानसभा के अंदर आम जनता की लड़ाई और हमारे आम उत्तराखंडी की लड़ाई, उत्तराखंडियत को बचाने की लड़ाई मजबूती से लड़ सकता है। इस परिप्रेक्ष्य में उनको वोट कास्ट करना चाहिए।
पर कहीं ना कहीं जो उत्तराखंड की लड़ाई लड़ रहे थे वो अब सियासी लड़ाई से दूर हैं और कहीं ना कहीं वो पीछे हटते नजर आ रहे हैं, इस पर आप क्या कहेंगे?
देखिए, उत्तराखंड क्रांति दल कभी भी पीछे नहीं हटा और ये एक विचार है।
आ, लोग आते हैं और जाते हैं, लेकिन और लड़ते भी हैं, और वो जो लोग पीछे हटने वाली बात आई है तो पीछे कोई हटा नहीं है और ना ही अभी आपके सामने ऐसा लगेगा। जब भी कभी अगर इस प्रदेश का भला होगा और कभी कोई दीर्घकालीन नीतियाँ बनेंगी तो उत्तराखंड क्रांति दल के ड्राफ्ट पे ही बनेगी। लो हमने कहा गैरसैंण राजधानी बनेगी तो लोग भारतीय जनता पार्टी और कांग्रेस ने भी कहा कि हाँ राजधानी गैरसैंण बननी चाहिए। हमने सबसे पहले कहा कि पलायन रुकना चाहिए तो भारतीय जनता पार्टी और कांग्रेस ने कहा कि पलायन रुकना चाहिए। हमने कहा कि परिसीमन पर उत्तराखंड क्रांति दल का विरोध होना चाहिए तो ये भी दबे जबान पर परिसीमन का विरोध करने लगे। तो ये सब चीज़ें हमारी पॉलिसी है, हमारा ही ड्राफ्ट है। इस पर यह ज़रूर है कि उत्तराखंड क्रांति दल की सरकार बनेगी तो हमें थोड़ा समय लंबा चाहिए, क्योंकि इशू इतने बड़े हैं, मूल निवास का चाहे हो, परिसीमन का मामला हो, हमारे पलायन पर हो, स्वास्थ्य की व्यवस्थाएं हो, शिक्षा हो, हमारे पास विकास भी साथ।
ऐसे कौन सी तीन अहम चीज़ें हैं जो भाजपा, कांग्रेस या आम आदमी पार्टी नहीं कर पाएगी, पर आपका दल वो उत्तराखंड के लिए कर सकता है?
देखिए, अब सबसे पहले हमें अपने रोज़गार के साधन उपलब्ध कराने हैं। हम लोग सबसे पहले उस पर काम करने वाले हैं। अगर यदि कहीं कुछ हुआ तो हम रोज़गार के साधन उपलब्ध कराएंगे। दूसरा विषय हमारे महिलाओं के आ, के लिए है। महिलाओं पर हमारी जो दुर्दशा है, आज हमारे प्रदेश की जो खेती जो ख़राब हो गई है, बागवानी ख़राब हो गई है। हमारे यहाँ पहाड़ी महिलाएँ बड़ी सशक्त होती हैं और वो ज़्यादातर खेतों में काम करती हैं। वो भी हमारा हमारे जो पूर्वज हैं उनका वो जो इतिहास है, उन्होंने जो बनाया है उन खेतों को, सीढ़ीनुमा खेत थे, वो सब बर्बाद हो गए हैं। हम लोग जंगली जंगली जानवर पर और महिलाओं के उत्थान पर सबसे पहले काम करने वाले हैं। देखिए, स्वास्थ्य पर आ, काम नहीं हुआ, वो एक दीर्घकालीन नीति है, हम लोग उस पर काम करेंगे। हमारा प्रदेश में एक तो अतिरिक्त दबाव जनसंख्या का आ गया है। राज्य जब बना था तो हम केवल अस्सी लाख लोग हम टोटल थे और आज हम एक दो करोड़ लोग और आ गए हैं। तो वो कहाँ से आ गए हैं, कैसे आ गए हैं, यहाँ पर स्थितियाँ कैसे अलग से हो गई हैं, इन चीज़ों पर, हालातों पर चिंता तो है ही है और उत्तराखंड क्रांति दल इन सब पर ध्यान रख रहा है।
पर अगर मैं बात करूं पहाड़ की, तो पहाड़ को सुन के काफ़ी सारी चीज़ें जो है दिमाग में आ जाती है। उत्तराखंड को बने इक्कीस साल हो चुके हैं और इक्कीस सालों में सरकारें आई गई हैं, भाजपा, कांग्रेस, लेकिन किसी ने भी पहाड़ की ओर एक नज़र नहीं डाली। पहाड़ में क्या हालात है उन पर किसी ने अपनी नज़र नहीं डाली। तो इस पर आप क्या कहेंगे कि अगर कुछ बदलाव होना चाहिए पहाड़ में तो सबसे पहला क्या होना चाहिए?
देखिए, एक एक दिन का बदलाव नहीं है कि आप धामी जी आए या दूसरा कोई मुख्यमंत्री आए, एक दिन में बदलाव होने वाला नहीं है। बदलाव अगर यदि चाहिए तो निरंतर चाहिए। निरंतरता का मतलब है कि हमारे पास एक पॉलिसी है, हमने बनाया कि हम किसी गांव में फार्मा का काम करना चाहते हैं। हम किसी अगर हम पूरे जिलों में तेरह ज़िले हमारे थे और तेरह ज़िलों में हमने ये कहा कि हम कहीं ना कहीं एक फार्मा सिटी हम बनाएंगे और वहाँ पर हम मेडिकल के लिए दवाई बनाएंगे। पूरे विश्व में आ, मेडिकल जो सुविधाएं हैं, जो हमारे ड्रग्स हैं, जो हमें मेडिकल बनाने हैं या हम जड़ी बूटियों की आधारित दवाइयाँ बनाना चाहते हैं, तो प्रत्येक एक हब बना देते ज़िले में। ऐसे आईटी में हम करना चाहते थे कि प्रत्येक ज़िले में अगर आईटी का एक हब बन जाए, प्रत्येक ज़िले में हमारे वहाँ के युवा वहीं पर रुक जाएं। हमको क्या चाहिए, नेट उनको अच्छा सा दे दिया और अच्छा सा एक स्ट्रक्चर बना के उनको दे दिया, तो वहाँ पर ऐसे करके हमें हब बनाने पड़ेंगे हर प्रत्येक ज़िले में।
पर जैसा आपने नेट की बात करी तो लगातार जो अब वर्चुअल लड़ाई के माध्यम से आचार संहिता के बाद सारी चीज़ें जो है वो वर्चुअल माध्यम से होने लग गई हैं, तो इस बीच पहाड़ी क्षेत्रों में जो ऐसे गांव हैं, जो ऐसी जगहें हैं जहाँ पर वर्चुअल लड़ाई तो लड़ी नहीं जाएगी, तो उस पर आप क्या कहेंगे कि किस तरीके का असर अब 2022 विधानसभा चुनाव में वर्चुअल माध्यम से पड़ेगा?
देखिए निशी जी, आप जो बता रहे हैं कि लड़ाई जब भी लड़ी जाए तो दूसरों के लिए लड़ी जाए। वर्चुअल जो भी करना चाहती है भारतीय जनता पार्टी अपने लिए नेट के माध्यम से अपने लिए करना चाहती है। उन्होंने युवाओं के रोज़गार पर बात नहीं की कि हम इसको रोज़गार के साधन उपलब्ध करा रहे हैं, आपको जो बेरोज़गार युवा हैं उनके लिए व्यवस्था बना रहे हैं और आप यहाँ पर से जॉब वर्क करिए, आप यहाँ पर बाहर के विश्व के लोगों को आकर्षित करिए और यहाँ से नेट के माध्यम से वहाँ पर वर्क करिए। इन्होंने केवल अपनी चुनावी रैलियों को वर्चुअल के माध्यम से जो करने का अभियान चलाया है वो गलत है और इनको जो रोज़गार है उस पर उस, अगर यदि अगर आपको विस्तारीकरण करना है तो विस्तारीकरण रोजगार की तरफ करना चाहिए। अपनी वर्चुअल रैलियों की तरफ से केवल हम
पर कहीं ना कहीं जो युवा मुख्यमंत्री हैं धामी जी, वो बड़ी बड़ी बातें कर रहे थे कि हम इतने बेरोजगारों को रोजगार दिलाएंगे। आपको क्या लगता है कि इस वाकई में वो धरातल पर कुछ कर पाए हैं अपने कार्यकाल में?
देखिए, ये तो सुबुका होता है, केवल जनता को ठगने का काम होता है। चाहे मैं भी हूँ तो झूठ बोलने से काम चलने वाला नहीं है। और ये मैंने बताया ना आपको, ये दीर्घकालीन व्यवस्थाएं हैं। आपको बताना पड़ेगा कि मैंने ये पांच गांव को मैं ये बना दिया है और पांच गांव का विकास आप मीडिया में जाके देखिए कि पांच गांव हैं या दस गांव हैं या बीस गांव हैं या सौ गांव हैं। मैंने ये बताया है कि सौ गांव में हमने रोज़गार के साधन उपलब्ध कराने के लिए व्यवस्था बनाई है और इसके आसपास के पच्चीस गाँव ये कोई लोग बाहर नहीं जाएंगे, दिल्ली नहीं जाएंगे, बॉम्बे नहीं जाएंगे, कलकत्ता नहीं जाएंगे और यहीं पर काम करेंगे, मिलेंगे। तो एक ऐसा उदाहरण पेश कर देते हैं धामी जी तो लगता कि हाँ ये कुछ करने वाले हैं। केवल हमने इतनी नौकरियां यहाँ पर इस क्षेत्र में कर दी, इतनी बागवानी में कर दी, इतने उद्यान में कर दिए, इतने उद्योग लगा दिए, ये सब धरातल पर कुछ इन बातों का कोई लेना देना नहीं है। ये चुनावी स्टंट है और चुनाव चले जाएंगे और ये भी चले जाएंगे।
पर कहीं ना कहीं जो सब अपने घोषणा पत्र में बड़ी बड़ी घोषणाएं कर रहे हैं, विकास कार्यों की बात कर रहे हैं, तो कोई बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ की बात कर रहा है, तो कोई छह गारंटी लेकर इस बार चुनाव में लड़ने की पूरी तैयारी के साथ है। तो कहीं ना कहीं आपको क्या लगता है किसकी संभावनाएं ज़्यादा हैं और क्या लगता है कि किस पर ज़्यादा जनता का प्रभाव बना रहे?
देखिए, ये इनका दुर्भाग्य नहीं है। हमने अगर भारत की राजनीति में देखें तो झूठ का सपूका रहा है कि गरीबी हटाओ, गरीबी मिटाओ, ये सब नारे रहे हैं पहले भी और उन पर कुछ काम हुआ नहीं है गरीबों के लिए ये। और अब ये झूठे वादे तो हर एक राजनीतिक दल करने लगे हैं। मैं समझता हूँ कि अगर यदि आपको सच्चाई कुछ करना है, जो लोग सच्चा मन से काम करना चाहते हैं, जो वाकई में कुछ करना चाहते हैं, वो इन राजनीतिक प्रपंचों में फंसकर हाशिए पे चले जाते हैं। मेरा खुद का जो अनुभव है। और ये देखिए कि लोग झूठ बोलकर तो राजनीति कर आगे बढ़ जाते हैं, लेकिन वो कुछ जनता को कुछ नहीं दे पाते। और मैं समझता हूँ कि मेरा खुद का व्यक्तिगत मानना है कि सच्चाई कम से कम आपके अंदर आधारित राजनीति होनी चाहिए कि जो भी आप बोलो कुछ ना कुछ तो सच्चाई उसमें हो। अगर झूठ भी, अगर यदि आपने झूठ भी बोला है या प्रयास किया, सफल प्रयास आप करने की कोशिश करेंगे तो लोगों को दिखेगा कि यार ये करने की कोशिश तो कर रहा था। तो झूठ के आधारित राजनीति नहीं करनी चाहिए। राजनीतिक पार्टियों के जो घोषणा पत्र हैं उसमें भी स्पष्ट बात करनी चाहिए और साफ सुथरी बात करनी चाहिए।
तो आपका बहुत बहुत धन्यवाद हमारे साथ जुड़ने के।
धन्यवाद जी, बहुत आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद, आपके कैमरामैन का भी बहुत बहुत धन्यवाद कि आपने मेरे आए अपना कीमती समय उत्तराखंड क्रांति दल को दिया। धन्यवाद।
तो जैसे कि हमने प्रदेश महामंत्री जी से बात करी कि उत्तराखंड क्रांति दल इस 2022 विधानसभा चुनाव को लेकर कितनी तैयारी में है, तो जैसा कि हमने उत्तराखंड क्रांति दल के प्रवक्ता, प्रदेश महामंत्री और भी जो महिलाएं थीं उनसे बातचीत की और देखा हमने किस तरीके से युवा भी इस लड़ाई में मौजूद है। 2022 विधानसभा चुनाव इस बार ऐतिहासिक होने जा रहे हैं, क्योंकि ऐसा उत्तराखंड क्रांति दल का पूरा पूरा मानना है कि लगातार जो लड़ाई है वो जोशों से लड़ी जा रही है। IT cell को मजबूत कर दिया गया है, वर्चुअल माध्यम से भी मजबूत है उत्तराखंड क्रांति दल। और भी कई सारी चीज़ें इन्होंने बताई है कि हमारे कैंडिडेट खासकर मजबूत तैयार कर दिए हैं। हर विधानसभा से इन्होंने जो अपने कैंडिडेट लाए हैं वो कहीं ना कहीं इस बार भाजपा कांग्रेस को टक्कर देंगे, ऐसा इनका मानना है। पर देखने वाला बात ये होगी कि 14 फरवरी को जो मतदान की प्रक्रिया चालू होगी उसमें किस तरीके का बदलाव देखने को मिलेगा, उत्तराखंड क्रांति दल में कितनी लंबी लाइनें लगेंगी, तो वहीं उसके बाद 10 मार्च को जो फैसले आएंगे वो कैसे चौंका देने वाले होंगे, कैसे ऐतिहासिक कहलाएंगे, ये बात बहुत ही रोमांचक रहेगी और बेहद दिलचस्प रहेगी कि इस बार कैसे 2022 विधानसभा चुनाव ऐतिहासिक होने जा रहा है। फिलहाल इस रिपोर्ट में बस इतना ही। बने रहिए News World India के साथ। नमस्कार।